हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learning Need पर और सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। आपको पता है कि डेली सुबह दस बजे की आपकी क्लास होती है लैंग्वेज क्लास। देखते हैं हम तीस प्रश्न पूरे हिंदी, English और संस्कृत तीनों से, क्योंकि supertet की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो तीनों सब्जेक्ट आपको अटैम्प्ट करने ही करने पड़ेंगे, कोई ऑप्शनल नहीं रहेगा, आपको सारे सब्जेक्ट अटैम्प्ट करने पड़ते हैं। उसके पहले आप यूपी टेट या जो भी एग्जाम टेट से रिलेटेड देंगे उसमें भी आपकी इनमें से दो लैंग्वेज आनी ही आनी है, तो बेहतर है कि प्रिपरेशन हम साथ में करते चलें, काफ़ी वेटेज होता है। चलिए जितने भी लोग लाइव जुड़ चुके हैं रिप्लाई करने के लिए रेडी हो जाइए। स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन। चैनल पर अगर आप न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज का जो पहला प्रश्न है वो है, आदित्य का पर्यायवाची नहीं है। यहाँ पे जो नहीं होगा वो आपको बताना है। दीपक, दिवाकर, भास्कर, दिनकर। तो देखिए आदित्य मतलब वो क्या होता है? सूर्य, सूर्य को कहते हैं आदित्य। तो इसका पर्यायवाची नहीं है आपका ऑप्शन नंबर ए दीपक। बाकी सारे दिवाकर, भास्कर, दिनकर ये सब सूर्य के ही पर्यायवाची हैं। वर्तनी से एक प्रश्न आता है आपका, तो यहाँ पे देख लीजिए कौन सा शब्द जो है जिसकी वर्तनी सही है, शुद्ध है। मैं वर्तनी वाले प्रश्नों को पढ़ के ऑप्शन नहीं बताऊंगी वरना उससे क्लियर हो जाता है कि कौन सा सही है। तो अनुगृहीत जो है वो इस तरह से लिखा जाता है, आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाता है, अनुगृहीत इस तरह से लिखेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे, मैं अपने आप काम कर लूँगा, इसमें आप शब्द जो है आप, ये कौन सा सर्वनाम है? निजवाचक, पुरुषवाचक, संबंधवाचक या निश्चयवाचक? तो ये जो है यहाँ पे निजवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आ जाएगा। आलस्य शब्द का विशेषण क्या होगा? अगर आलस्य शब्द से आप विशेषण बनाएंगे तो क्या बनेगा? आलसी, अलस, आलसीपन, आलस। तो विशेषण क्या होते हैं? विशेषण जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। तो जैसे अगर कोई इंसान के बारे में बात करें, जैसे राम, तो हम क्या बोलेंगे? राम बहुत आलसी लड़का है, ऐसा ही कुछ बोलेंगे। तो हम वहाँ पे कहेंगे कि आलसी जो है उसका विशेषण है कि राम कैसा लड़का है, आलसी लड़का है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही होता है, आलसी, ये सही उत्तर हो जाएगा। हिंदी का पहला समाचार पत्र क्या है? उदंत मार्तंड, बंगदूत, लोकमित्र, प्रजाहितैषी। फेमस है काफ़ी। तो सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका option number A Udant Martand, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। ये हिंदी का पहला समाचार पत्र है और इसके बारे में मैंने आपको पत्र पत्रिकाओं का भी एक वीडियो बना के दिया हुआ है, हिंदी साहित्य नाम से एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पे आपको मिल सकता है। होनहार बिरवान के होत चीकने पात, इस लोकोक्ति का क्या अर्थ है? चिकने पत्तों वाला पौधा सुंदर लगता है, होनहार बालक के लक्षण बचपन से ही प्रकट होने लगते हैं, उद्यान का शौक होना या फिर चिकने पत्तों से लगता है कि पौधा वृक्ष बनेगा।
तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होता है कि होनहार बालक के लक्षण जो है वो बचपन से ही प्रकट होने लगते, दिखने लगते, समझ में आने लगता है कि ये बच्चा आगे चल के काफ़ी टैलेंटेड होगा। जहाँ अनेक वर्णों की आवृत्ति केवल एक बार होती है वहाँ कौन सा अलंकार होता है? श्लेष, यमक, छेकानुप्रास, वक्रोक्ति। अनेक वर्णों इन सेंस किसी भी वर्ण की आवृत्ति सिर्फ एक बार हो। ओके, तो जितने भी लोगों ने आपका ऑप्शन नंबर सी गेस किया है, छेकानुप्रास बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है। जिसके द्वारा अभियोग लगाया गया हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? अभियुक्त, अधियुक्त, अधियोक्ता, अभियोक्ता। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर जाता है, अभियोक्ता। और इसी के साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एक बार। उपसर्ग रहित शब्द कौन सा है? सुखी, आरूढ़, उपकरण, निर्विरोध। जिसमें उपसर्ग ना लगा हो। तो आपका ऑप्शन नंबर ए सुखी जो है ये अपने आप में एक शब्द है, इसमें कोई भी उपसर्ग नहीं लगा हुआ, जबकि इसमें आ लगा है, इसमें उप लगा हुआ है, ठीक है, इसमें नी लगा हुआ है, निर आई मीन नी, निर लगा हुआ है। अध्यापिका शब्द में प्रत्यय है क्या? का, पिका, आइका, इका। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही जाता है, इका। अध्यापक धन इका बन गया अध्यापिका। इस तरह से। मन के किसी ओर प्रवृत्त होने या उससे हटने की अवस्था क्या कहलाती है? एक शब्द में चंचलता, मनमोहक, मनोवृत्ति, मनोदौर्बल्य। मन के किसी भी ओर प्रवृत्त होने या उससे हटने की अवस्था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी सही होता है, मनोवृत्ति कहलाती है। इंसान की मनोवृत्ति जो है वो बदलती भी रहती है। युष्मत शब्द का ते रूप किन किन विभक्तियों में बनता है? ये आपका संस्कृत से है प्रश्न। चतुर्थी, षष्ठी, दोनों या सप्तमी। युष्मत शब्द का जब हम पढ़ते हैं शब्द रूप तो उसमें ते कहाँ, कौन कौन सी विभक्ति में ते आता है? तो चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न के लिए आपका जो सही उत्तर होता है वो होता है आपका ऑप्शन नंबर सी, चतुर्थी और षष्ठी दोनों में ही आता है। नवदशन किस संख्या को दर्शाता है ये बताना है, नब्बे, उनतीस, उनतालीस या उन्नीस। नवदशन तो बिल्कुल ये जो है आपका उन्नीस को दर्शाता है, नवदस। तो वही एक दिन मैंने और बताया था कि वैसे उन्नीस को एकोनविंशति बोलते हैं, लेकिन आपको नवदश वर्ड भी सुनने को देखने को मिल सकता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। प्रथमा विभक्ति किसमें होती है? फटाफट से देखिए, प्रातिपद पदिकार्थ में, परिमाण में, वचन में या फिर इन सभी में। विभक्ति कारक एक बार अगर आपका नहीं क्लियर है तो कर लीजिए क्लियर, उसको मैंने पढ़ाया है। संस्कृत नाम की प्लेलिस्ट में आपको मिलेंगे सारे वीडियो, सारे विभक्ति के। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही होता है, इन सभी में प्रथमा विभक्ति का प्रयोग होता है। संबोधन में कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा, द्वितीया, सप्तमी या षष्ठी?
संबोधन में सिर्फ हे लगा देते हैं आगे, जैसे हे राम, हे बालक, ऐसा करके देते हैं, और बाकी प्रथमा विभक्ति होती है, तो ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाता है। कृष्ण सर्पः का विग्रह क्या होगा? कृष्ण सर्पः, कृष्णः सर्पः, कृष्णम सर्पः, कृष्णस्य सर्पः या कृष्णाय सर्पः। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए सही हो जाता है, कृष्ण सर्पः, ये सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। देखेंगे अगला प्रश्न, नख भिन्न में कौन सा समास है? नख भिन्न, द्वितीया तत्पुरुष, तृतीया तत्पुरुष, चतुर्थी तत्पुरुष या बहुव्रीहि। तो देखिए नख भिन्न मतलब नख से भिन्न, तो इस तरह आपका से जो है कारक चिन्ह का लोप होता है। कर्ता ने कर्म को करण से, यानी कि तीसरे नंबर पे करण के साथ में जो है आपका से आता है, उसका चिन्ह होता है से। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी से ही होता है, तृतीया तत्पुरुष। कारक चिन्ह ये सारी चीज़ें याद कर लीजिए। कृत्य प्रत्यय किस वाच्य में प्रयुक्त होते हैं? कर्मवाच्य, भाववाच्य दोनों में या कर्तृवाच्य। तो यहाँ पे सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर सी, दोनों में प्रयुक्त होते हैं, है ना। अब ये होते क्या है जिसके कुछ एग्जाम्पल जैसे अनियर हो गया, तव्यत हो गया, तव्य हो गया, ये सब आपके कृत्य प्रत्यय के अंतर्गत आते हैं। पूजनीय शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तव्यत, अनीय, एलिम, कैलिमर। तो देखिए वैसे यहाँ पे पूजनीय शब्द में अनियर प्रत्यय है, यहाँ पे अनीय बस लिखा हुआ है तो आप इसको ही टिक कर देंगे, जाहिर सी बात है, बट बेसिकली ये अनियर होता है, ऐसे लिखा जाता है संस्कृत में प्रत्यय। और संस्कृत के प्रत्यय से प्रश्न जरूर आता है, और संस्कृत में प्रत्यय ही है जो थोड़ा सा समझने में कॉम्प्लेक्स है, एक बार समझ लेंगे तो ठीक है, लेकिन जब तक समझ में नहीं आता तब तक बहुत कंफ्यूज करता रहता है। अ और क का उच्चारण स्थान है क्या? दंत, तालु, मूर्धा, कंठ। तो यहाँ पे सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर डी, कंठ हो जाता है ना, अघो विसर्जनीय नाम कंठ सूत्र से। महर्षि का संधि विच्छेद क्या है? महाधन ऋषि, महधन ऋषि, ऋषि, ओके, महान धन ऋषि, महतधन ऋषि। महाधन ऋषि बिल्कुल सही उत्तर आपका हो जाता है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। चलिए अब आ जाते हैं हमारे English वाले सेक्शन में, क्योंकि कुछ भी हो कंपलसरी है तो हमें अटैम्प्ट तो करना ही करना है, पसंद हो और चाहे ना हो, क्योंकि जब एग्ज़ाम में नंबर आएंगे, अच्छी मेरिट बनेगी तो वो बहुत पसंद आएगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो पहला वर्ड है इररिवोकेबल, ठीक है, इसका आपको अर्थ बताना है, मीनिंग बतानी है। Which can be altered, reversible, irreversible, irrecoverable.
चलिए देखेंगे सही उत्तर क्या होता है इस प्रश्न के लिए। तो आपका पहले तो इसका हम अर्थ देख लेते हैं, हिंदी में क्या होता है। तो हिंदी में इसका अर्थ होता है सुधारातीत या फिर असुधार्थ करके होता है। तो ये इसका जो है अर्थ हो जाए, यानी कि जिसको बदला ना जा सके, है ना, ऐसा सेंस निकलता है, जिसमें सुधार ना किया जा सके, चेंज ना किया जा सके। इरिवर्सिबल यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। इरिवर्सिबल का मतलब होता है जिसको रिवर्स यानी कि वापस अपनी पुरानी स्थिति में ना लाया जा सके, यानी बदला ना जा सके। तो ये कुछ ना कुछ उसका सेंस शो करता है। Choose the correct synonym of the word ridiculous. Okay, love, affection, absurd, jealous. Ridiculous का क्या मतलब है? फिल्मों में बहुत बोलते हैं this is ridiculous, ऐसा करके फटाफट से बताइए। तो रेडिकुलस मतलब वो उपहास योग्य या बेतुका, ये सेंस होता है। तो इसका जो सही सिनोनिम होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। एब्सर्ड का मतलब भी बेतुका या असंगति होता है। To combine the given two sentence choose the most appropriate word. I was annoyed I kept quiet और एंड सो स्टिल। जब आप इसे कंबाइन करेंगे तो क्या इनमें से क्या लगा के आप इसे एक अच्छा सेंटेंस, सेंसफुल एक सेंटेंस बना सकते हैं। तो यहाँ पे स्टिल जो है वो करेक्ट आंसर हो जाता है। इसको आप जोड़ सकते हैं, स्टिल कंजक्शन का यूज़ कर सकते हैं। स्टिल का अर्थ यहाँ फिर भी हो जाता है। तो यहाँ आपका बन जाएगा I was annoyed still I kept quiet, यानी कि जो है मैं एनॉय, मुझे बहुत अनोइंग लग रहा था, मुझे अनोइंग फील हो रहा था, फिर भी शांत थे, है ना। ये सेंस निकल के आ जाएगा, फिर भी सेंस लगेगा। चूज़ करेक्ट वर्ड ऑर्डर, सही सेंटेंस बता दीजिए। स्ट्रक्चर पता है आपको क्या होता है, सब्जेक्ट होता है, फिर आपका वर्ब होता है, वो जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है वो आपको ऑलरेडी मैंने पढ़ाया है। इस हिसाब से बताइए कौन सा सेंटेंस जो है सही है, जो किसमें वर्ड्स जो है सही ऑर्डर में लगे हैं। She speaks always the truth, she always speaks the truth, she speaks the truth always, always she speaks the truth. तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी सही हो जाता है। She always speaks the truth, यानी कि वो हमेशा सत्य बोलती है। ये ऑर्डर जो है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि आपको बेसिकली वर्ब के बाद एग्जैक्टली आपको अपना जो ऑब्जेक्ट होता है उसको लगा देना चाहिए, बीच में आपको कुछ भी ऐसे इंसर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम देखेंगे अगला जो हमारा क्वेश्चन है उसमें क्या है, every student blank Sachin was present in the class. क्या आना चाहिए कि कुछ सेंसफुल सेंटेंस बन जाए। तो यहाँ पे बेसिकली एक्सपेक्ट आना चाहिए, लेकिन सही स्पेलिंग क्या है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, एक्सेप्ट की स्पेलिंग हो, होना चाहिए था, एक्सेप्ट होगा, ठीक है। E X C E P T, इसका पूरा सेंस निकल कर आ जाएगा कि सचिन को छोड़कर क्लास में हर प्रत्येक जो है विद्यार्थी स्टूडेंट मौजूद था, उपस्थित था।
Choose the correctly punctuate sentence, जिसमें पंक्चुएशन से है क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है। अभी ये पंक्चुएशन बताना है कि किसमें कौन सा सेंटेंस है जिसमें पंक्चुएशन यानी जो मात्राएं होती हैं, विराम चिन्ह होते हैं, कैपिटल लेटर स्मॉल लेटर होता है, ये सारी चीज़ों का सही यूज़ हुआ है। सेंटेंस सब वही है, Rama the son of Dasharatha was very brave, लेकिन आप देख रहे हैं जैसे कॉमा किसी में यहाँ यहाँ लगा है, किसी में यहाँ लगा हुआ है, तो इस हिसाब से आपको देखना है। तो यहाँ पे जो सबसे सही होता है सेंटेंस पंक्चुएशन के हिसाब से वो होता है option number B, Rama the son of Dasharatha was very brave, यानी कि राम दशरथ के पुत्र बहुत ब्रेव थे। ठीक है, ये सही आंसर हो जाएगा, बहादुर I mean. Choose the appropriate meaning of the idiom. Idiom क्या है? बर्निंग क्वेश्चंस। बर्निंग क्वेश्चंस का मतलब क्या होता है? A dying issue, a relevant problem, an irrelevant issue और अ वाइडली डिबेटेड इशू। तो सही आंसर यहाँ पे होगा आपका option number D, a widely debated issue. इसको जो है बर्निंग क्वेश्चन कहते हैं, मतलब बर्निंग क्वेश्चन उस कहते नहीं है, बर्निंग क्वेश्चन जो है एक एडम है जिसको यूज़ करते हैं, मुहावरा है, इसको हम यूज़ करते हैं, इसके लिए ज्वलंत प्रश्न हिंदी में बोल सकते हैं, यानी कि ऐसी कोई चीज़ जिस पे बहस हो सके, बहुत ज़्यादा बहस हो सके, बहस तगड़ी बहस हो सके, वो ऐसा इशू, कोई ऐसा मैटर, उसके लिए हम यूज़ करेंगे। ओके, नेक्स्ट देखेंगे, the reason for her absence is blank she is ill, but that if और एज, कंजक्शन क्या आएगा? सही उत्तर होगा यहाँ पे that, the reason for her absence is that she is ill, यानी कि उसकी अनुपस्थिति का कारण यह है कि वह बीमार है। तो हमने क्या बोला, रीज़न के पहले क्या बोला कि वह बीमार है, कि दैट के लिए आप मतलब की के लिए आप English में दैट लगाते हैं, हमेशा ध्यान रखिएगा। Is still in the following sentence a noun और एडजेक्टिव? स्टिल क्या है, नाउन है कि एडजेक्टिव है, लेकिन यहाँ पे जो है सेंटेंस नहीं दिया हुआ है, सिर्फ क्वेश्चन है और सीधे पूछ लिया है कि इसमें नाउन है कि एडजेक्टिव है। तो इस क्वेश्चन को जो है हम यहीं पे फ़िलहाल कैंसिल कर देते हैं स्टिल को, क्योंकि सेंटेंस ही नहीं है, फॉलोइंग सेंटेंस जो है वो दिया नहीं है इसमें, तो छोड़ देते हैं इसको, अगला देखेंगे। Correct pronoun in the reported speech, pronoun लगाना है यहाँ और यहाँ। He said if you were young I would marry you, उस okay, he said that if blank were young blank would marry blank, तीन जगह लगाना है।
तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा इसके लिए वो हो जाता है आपका option number A, he said that if she were young he would marry her. ठीक है, ये आ जाएगा। क्लियर? एनी डाउट? देखिए उसने कहा कि अगर तुम, जाहिर सी बात है वो शादी करने की, मैरी की बात कर रहे हैं तो किसी लड़की से करने की बात हो रही है, तो उसने ये कहा कि अगर वह, यहाँ शी लगा दी, अगर वह यंग होती, छोटी होती, आ, मतलब शायद एज में उससे छोटे होने की बात हो रही है, तो वह उससे, मतलब कौन उससे शादी कर लेता, ये है ना, लड़का उससे शादी कर लेता, तो यहाँ पे ही लगाए, और वो शादी किससे कर लेता, उससे कर लेता, यानी हर से कर लेता, तो यहाँ पे हर आना चाहिए। तो ये इसका जो है सही आंसर होना चाहिए था, शी, ही और हर। ठीक है, यहाँ पे शी ही कंफर्म्ड है, हर और हिम यहाँ पे इस तरह से करके दे दिया है कंफ्यूज करने के लिए, बट हर वाला आंसर आपका आएगा। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट नहीं है, एक्चुअली कंप्लीट हो चुके हैं हमारे thirty question. So I just hope कि आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर चैनल पे आप न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। So thanks for watching, keep studying and bye bye.